सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिये और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिये ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप उसे मिस ना करें What's up guys, it's Fahad back with another video आर इस वीडियो में बात करेंगे rats की, not these rats, not even these rats इस वीडियो में हम जिन rats की बात करेंगे वह हमें प्लेक तो नहीं दे सकते इन rats की तरह लेगिन हमारे computer के लिए ज़रूर हमफुल है, so let's start तो red यानि की remote administration tool जो की एक malware है, malicious software है, जो की अगर आपके computer में install हो जाए, तो जिसने भी इसको install किया है, उसको आपके computer का पूरा access मिल जाएगा, वो जो चाहे वो कर सकता है आपके computer में बिना physical access होए, यानि की आपका computer वो बैटके यहाँ physically access नहीं कर रहा होगा, बट फिर भ owner पर बैठे के, वो आपका computer को control कर सकता है, उसकी data का access कर सकता है, वो कुछ भी कर सकता है, जैसे कि उसके पास physical access हो, आपके computer का वो सारी चीज़े कर सकता है, लेकिन वो कहीं और बैटके है, नि वो remotely आपके PC को control कर सकता है, तो यह malware काम कैसे करता है, यह malware client और server पर बेस्ट है इसके client file होती है, जो कि आपके computer पे install कर दी जाएगी, अगर वो file आपके computer पे install हो जाती है, तो आपका computer client बन जाएगा, यानि कि आप victim हो, और जिसने भी वो install करवाया है, आपके PC में उसके पास server है, यानि कि एक वो उसके पास application है, जिसके जरीए वो आपके computer को control करेगा, य दुनिया, यह महबेर, मेरे काम की नहीं, मेरे काम की नहीं, रैट सिफ computer के लिए नहीं होते हैं, वो और भी devices के लिए होते हैं, जैसे कि Android, Mobile के लिए भी होते हैं, वो उनको भी effect करते हैं, उनके अलग-अलग rates आते हैं, वो उनको भी effect कर सकते हैं, I don't know why my hair looks so fucked up today, अब बात क कैसे, कैसे आपके PC के अंदर यह आ जाता है, मान लीजे आपने एक pirated software डाउंड़ोड किया, समझ लीजे एक paid software था, जो कि आपको free में चाहिए, तो आपको free में डाउंड़ोड किया, कहीं से, कोई third party website से, तो उनने आपको software तो provide कर दे लेगे, वो software के अंदर उनने red भी install कर करके दे दिया, तो इस तरीके से होता है, यह कोई और application के साथ उसको bind करके दे देते हैं, आपको site साथ में, आप जब वो install करते हो, तो वो भी install हो जाता है, आपको पता भी नी चलता है, कि आपने install कर दिया और यह आपके system के अंदर hidden रहता है, और जिसको जो भी करना है, आ इसमें आप लोग को बताया जाता है, कि Red को कैसे यूज करना है, बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगे आपको, जैसे कि एक हो गया software Dark Comet, computer के Red के लिए, और एक हो गया Android Mobile के लिए, ऐसे आपको बहुत सारी tutorials online मिल जाएंगे, तो यह और भी तरीके से spread होता है, जैसे कि email, email से आपको भेज दिया जाएगा, एक attachment होगी, आपने click कर दिया तो आपके इसमें install हो जाएगा, और भी तरीके से आपको manipulate करके इस चीज़ को आपके computer वगरा के अंदर install किया जा सकता है, तो इसी की साथ ये वीडियो यही पर खतम हो जाती है, I know this video was short and not long as my day, तो अगर आपको I'll see you guys in next video, BYE